एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं बिग बैश लीग बीबीएल 2023 के बावनवें मैच के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है Perth Scorchers और मेलबर्न रेनेगेड्स के बीच में दोपहर को एक बजकर पैंतालीस मिनट पर पर्थ स्टेडियम पर्थ ऑस्ट्रेलिया में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूँ, इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, जिससे आपको आपके ड्रीम इलेवन की टीम बनाने में बहुत ही हेल्प हो जाएगा। ध्यान रखिएगा आपको टॉप बैटर्स, फोर बॉलर और लास्ट में डेमो टीम भी मिलने वाली है, तो मेक श्योर कि इस वीडियो को आप अंत तक देखें। अगर मैच की बात की जाए, Pitch Report की बात की जाए, ध्यान रखना बैटिंग सरफेस अच्छा होगा थोड़ा बहुत, जिसमें चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहने वाला है। फास्ट बॉल यहाँ पर जनरली ज़्यादा विकेट पाते हैं। और उस फर्स्ट स्कोर की बात की है तो एक सौ चालीस से एक सौ पचास बन सकता है, मतलब कि ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच होने वाला नहीं है। वेन्यू रिकॉर्ड की बात की है, टोटल यहाँ पर बारह टी ट्वेंटी के मैचेस खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम में दो मैच हुए हैं, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम में दस मैचों में जीत दर्ज की है। जैसा कि मैंने बताया कि बैटिंग सेकंड करने वाली टीम को चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहने वाला है इस ग्राउंड पर, इस पिच पर। हम लोग पहले बात करेंगे इसको कि Perth Scorchers किन की बात की है। बीबीएल के लास्ट पांच मैचों में से चार जीत कर आ रहे हैं, सिर्फ एक में हार मिली है। यहाँ से ओपन करने वाले हैं स्टीफन स्किनाजी, उनके साथ ओपन करेंगे कैमरन बेनक्राफ्ट। स्टीफन स्किनाजी की बात की है, बीबीएल में अभी तक इन्होंने छह मैच टोटल खेला, एक सौ पैंतीस रन स्कोर किया छब्बीस स्कोर से। टी ट्वेंटी में उनहत्तर मैच खेल चुके हैं, दो हज़ार तिहत्तर रन स्कोर किया तैंतीस स्कोर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो ग्यारह चालीस छाछठ not out zero सत्रह, कुछ अच्छे फॉर्म में चल रहा है। कैमरन बेनक्राफ्ट आएंगे। बीबीएल में इनके नाम पैंसठ मैच में चौदह सौ बत्तीस रन है इकतीस की ओर से। रिसेंट रिसेंट फॉर्म की बात की है तो छः पचपन not out एक एक और सात, ध्यान रखना पिछले मैच में रन आउट हो गया था, वैसे अच्छा बल्लेबाज है। एरोन हार्डिंग बीबीएल में इनके नाम चालीस मैच में छः सौ अट्ठावन रन अट्ठाईस की ओर से सत्रह विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो पैंसठ not out ग्यारह not out एक नब्बे not out तिरालीस, बहुत ही तगड़े फॉर्म में चला है। कैप्टन वाइस कैप्टन का प्रबल रहने वाला है। साथ में ध्यान रखना पार्ट टाइम बॉलर भी है, सत्रह विकेट निकाल चुका है चालीस बीबीएल मैचेज में। अगर इसको बॉलिंग करने के चांसेस मिलता है तो बॉलिंग कराने वाला रहेगा और, और अच्छी खासी गेंदबाजी कराता है, आपको विकेट निकाल के भी दे सकता है, तो इस बात का ध्यान रखना। जोश इंग्लिस आएंगे बीबीएल में इनके नाम बासठ मैच में चौदह सौ सतहत्तर रन है बत्तीस की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो सड़सठ not out did not bat ग्यारह तिरपन और बाईस not out. Ashton Turner आएंगे बीबीएल में इनके नाम एक सौ तेरह मैच में अठारह सौ तिरासी रन है सत्ताईस की ओर से तेरह विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो did not bat सत्ताईस रन जीरो विकेट एक not out zero wicket और एक not out. ध्यान रखना पिछले मैच में इसमें बॉलिंग नहीं करा था और ये मैच वही पिच पर हो रहा है जहां पर ये पिछला वाला मैच हुआ था जिसमें एस्टन टर्नर ने गेंदबाजी नहीं कराया था, तो ध्यान रखना इस मैच में हो सकता है एस्टन टर्नर गेंदबाजी ना कराएं। निक हॉब्सन आएंगे बीबीएल में इनके नाम बीस मैच में दो सौ छियानवे रन है चौबीस की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो सोलह did not bat did not bat did not bat सत्ताईस, नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं इसलिए इतना इंपॉर्टेंट रहने वाले नहीं है। एस्टन नगर आएंगे बीबीएल में इनके नाम छिहत्तर मैच में छह सौ चौरासी रन सत्रह की ओर से सत्तावन विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो जीरो विकेट एक विकेट तीन रन जीरो विकेट एक विकेट और जीरो विकेट। इनका बीबीएल का ये सीजन इतना अच्छा नहीं जा रहा तो इस बात का आप ध्यान रखना। एंड्रू टाई आएंगे बीबीएल में इनके नाम अट्ठानवे मैच में दो सौ सत्तावन रन एक सौ इकतालीस विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो एक विकेट तीन विकेट छह रन जीरो विकेट दो विकेट और एक विकेट। पीटर हकजोगलो आएंगे, बीबीएल में इनके नाम सैंतीस मैच में चालीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक wicket, zero wicket, zero wicket, दो विकेट और तीन विकेट। डेविड पेन आएंगे, बीबीएल में इनके नाम तीन मैच में पाँच विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक सौ बारह मैच में एक सौ सैंतालीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है दस रन, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, पाँच not zero wicket और तीन विकेट। लांस मोरिस आएंगे, बीबीएल में इनके नाम सत्रह मैच में बारह विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तीन विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट और तीन विकेट। बहुत ही शानदार गेंदबाजी करा रहा है, मस्ट पिक होने वाला है मेरे हिसाब से। उसी पिच पर गेंदबाजी कराने वाला है जिस पिच पर पिछले मैच में इसने गेंदबाजी कराया था लांस मोरिस, डेविड पेन और पीटर हकजोलो ने और एंड्रू टाई ने। तो ध्यान रखना Perth Scorchers की टीम एक बहुत ही तगड़ी टीम होने वाली है इस मैच में, खासकर पर्थ स्टेडियम पर्थ में मैच होने वाला है। वहां पर स्टार्टिंग ओवर से हाथ डालने वाली हैं Dave Payne, L Morris A. अगर डेथ कवर डालेंगे D Payne, L Morris A. Tie bench में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है स्टेट Telegram चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से खासकर आप पिक कर सकते हैं। इधर से दो के दोनों बल्लेबाज इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं अगर इसको की टीम लास्ट में बल्लेबाजी करती है, मतलब कि सेकंड बल्लेबाजी अगर चेजिंग टीम इसको होती है तो दोनों के दो के दोनों बल्लेबाज इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं, ध्यान रखना। नहीं तो स्टीफन स्क्वाजी या फिर कैमरन मेडकाफ में से किसी एक को हटाकर इधर से एस्टन टर्नर को पिक कर लेना अगर इसको टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो। उसके साथ साथ एरन हार्डी मस्ट पिक होने वाला है, जोरोस इंग्लिश भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है इस मैच में। उसके साथ साथ बात की जाए तो इधर से आप पिक कर सकते हैं एंड्रू टाई भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके साथ साथ डेविड पेन और लांस मोरिस को पिक करना है। तो ये तो बात हो गई इसको की। अब बात करते हैं दूसरी टीम यानी कि यानी कि REN की। REN की बात की जाए इनको बीबीएल के लास्ट पाँच मैचों में से तीन जीत करा रहे हैं, दो में हार मिली है। पिछला वाला मैच भी इनमें हार मिला था। यहाँ से ओपन करने वाले मार्टिन गप्टिल, उनके साथ ओपन करेंगे जेक फ्रेशर एमसीगर। मार्टिन गप्टिल की बात की बीबीएल में अभी तक उन्होंने नौ मैच खेला है, एक सौ इकसठ रन स्कोर किया अट्ठारह की ओर से। टी ट्वेंटी में एक्सपीरियंस प्लेयर है, ध्यान रखना। एक सौ तेईस मैच खेल चुका है, पैंतीस सौ इकतीस रन स्कोर किया इकतीस की ओर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो बत्तीस, छत्तीस, चौदह, ग्यारह और तीस कुछ अच्छे फॉर्म में चल रहा है, इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है मेरे हिसाब से। जेक फ्रेशर एम सुगर कहेंगे बीबीएल में इनके नाम पच्चीस मैच में दो सौ पचासी रन है तेरह की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो चौबीस, छः, एक, एक और पाँच खराब फॉर्म में चल रहे हैं, मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला नहीं है। सैम हार्पर आएंगे, बीबीएल में इनके नाम सत्रह मैच में चौदह सत्रह रन चौबीस की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो जीरो, नवासी, तिरसठ, इक्यावन और आठ कुछ अच्छे फॉर्म में चल रहा है, लेकिन मेरे हिसाब से इस मैच में अगर ध्यान रखना REN की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो इंपॉर्टेंट रहने वाला नहीं है, अगर REN की टीम लास्ट में बल्लेबाजी करती है तो इंपॉर्टेंट रहने वाले बिल्कुल भी नहीं है, तो इस बात का आप ध्यान रखना। एरोन फिंच आएंगे, बीबीएल में इनके नाम निन्यानवे मैच में तीन हज़ार छियानवे रन तैंतीस करोड़ से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक, पाँच, दो, तेरह और बाईस। मैथ्यू क्रिटकले आएंगे, बीबीएल में इनके नाम तीन मैच में अड़सठ रन है, कोई विकेट नहीं निकाला है। Right arm leg break bowling कर सकता है, लेकिन बहुत ही कम बॉलिंग कराया है इस बीबीएल के सीजन में, तीन मैच जो खेला है उसमें, तो इस बात का आप ध्यान रखना। टी ट्वेंटी में तिरासी मैच खेल चुका है, बारह सौ ग्यारह रन स्कोर किया, बाईस करोड़ से इकहत्तर।
सत्तर विकेट निकाला है, तो इस बात का ध्यान रखना। बॉलिंग ये कर सकता है लेकिन कराया नहीं है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो बीस तैंतीस not out zero wicket, एक ओवर डालकर तेईस रन बारह रन जीरो विकेट, इसमें भी एक ही ओवर कराया था। जोनाथन बेल्स आएंगे बीबीएल मैन के नाम एक सौ चौबीस मैच में सत्ताईस सौ पैंसठ रन है बत्तीस की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो चौबीस बाईस not out छब्बीस चौवालीस और पाँच। ध्यान रखना नीचे बल्लेबाजी कर रहा है, इसलिए मेरे हिसाब से इतना इंपॉर्टेंट रहने वाला नहीं है, खासकर हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में। बिल सदरलैंड आएंगे बीबीएल मैन के नाम इकतालीस मैच में दो सौ नब्बे रन है बीस विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है इकतीस रन एक विकेट नौ not out zero wicket बयालीस not out zero wicket. Tom Rogers आएंगे बीबीएल मैन के नाम सैंतीस मैच में एक सौ बीस रन अड़तालीस विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो पाँच विकेट दो विकेट जीरो विकेट नौ not out दो विकेट चार रन जीरो विकेट। को, कोरे रोचिकोली आएंगे बीबीएल मैन के नाम एक मैच खेले हैं अभी तक सिर्फ दो विकेट निकाल पाए हैं। Right arm off break bowling करता है, ध्यान रखना। मेरे मेरे हिसाब से इस मैच में इतना इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला नहीं है। फर्स्ट क्लास क्रिकेट की बात की है तो नौ मैच खेल चुके हैं, इक्कीस विकेट निकाला है। रिसेंट फॉर्म की बात की है जीरो विकेट एक विकेट चार विकेट चार विकेट एक रन दो विकेट। केन रिचर्डसन आएंगे बीबीएल मैन के नाम एक सौ एक मैच में तीन सौ पंद्रह रन एक सौ अट्ठाईस विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक विकेट दो विकेट एक विकेट दो विकेट दो रन जीरो विकेट। फवाद अहमद आएंगे बीबीएल मैन के नाम सत्तानवे मैच में सत्तासी विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है जीरो विकेट जीरो विकेट दो विकेट एक विकेट और जीरो विकेट। ध्यान रखना पिछले तीन मैच में ये खेला है बीबीएल के इस सीजन, जिसमें एक में दो विकेट निकाला है, एक में एक विकेट निकाला है और ध्यान रखना जिसमें विकेट नहीं निकाला है उसमें भी एक मेडन ओवर डाला था। मेरे हिसाब से राइट आर्म लेग बॉलिंग करता है, इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, अच्छी गेंदबाजी कर रहा था। स्टार्टिंग ओवर से डालने वाले हैं T Rogers K Richardson W Sutherland. Death को ओवर डालेंगे या अहमद, टी रोजर्स के रिचर्डसन या डब्ल्यू सदरलैंड। ध्यान रखना या अहमद का इसने डेथ में एक ओवर करने वाला है। बेंच में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है स्टेट Telegram चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो आप पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से खासकर आप पिक कर सकते हैं। मेरे हिसाब से इधर से आप मार्टिन गप्टिल को पिक कर सकते हैं। उसके साथ साथ बात की जाए इधर से आप अगर आपको उधर से रिस्क लेकर चलना है तो सैम हार्पर को ट्राई कर सकते हैं। उसके साथ साथ बात की जाए एरोन फिंच, मेरे हिसाब से इस मैच में भी इतने इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला नहीं है। उसके साथ साथ बात की जाए इधर से आप पिक कर सकते हैं बिल सदरलैंड को, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला मेरे हिसाब से चार ओवर डालेगा। उसके साथ साथ नंबर सात पर बल्लेबाजी भी करेगा। बयालीस not out now not out जिसमें भी खेला है उसमें not out आया है, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। साथ में चार के चार ओवर करेगा। अगर इसको विकेट मिलता है तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। उसके साथ साथ बात की जाए इधर से आप टॉम रोजर्स को पिक कर सकते हैं और केन रिचर्डसन या फिर फवाद अहमद में से किसी एक को पिक कर सकते हैं। तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका कंप्लीट। अब बात करते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम की बात करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। ध्यान ध्यान रखिएगा मैं आने वाले हर मैचेज कवर करने वाला हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो आप देख सकें, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है। अब बात करते हैं डेमो टीम की। तो डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है जे इंग्लिश को, बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है A Finch, M Guptill, C Bancroft को, ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रखा है ए हार्डी, डब्ल्यू सदरलैंड को और बॉलिंग सेक्शन से मैंने रखा है A Tye, T Stewart Sober, F Ahmed, D Payne और एल मोरिस को। आप चाहो तो एफ अहमद की जगह पर केन रिचर्डसन को भी पिक कर सकते हो या फिर उधर से दूसरी टीम इसको की तरफ से पी हरजोगलो को भी पिक कर सकते हो, जिसने पिछले मैच में अच्छी गेंदबाजी की थी। कैप्टन में रहने वाले ए हार्डी, वाइस कैप्टन रहेंगे डी पेन, लेकिन फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी टॉस और लाइन शॉर्ट होने के बाद। तो thank you भाई, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ Telegram चैनल को ज्वाइन करना मत भूलना, क्यों क्योंकि Telegram चैनल पर आपको फाइनल टीम मिलती है। Telegram चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी सबसे ऊपर टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। Thank you.